नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। एनडीए के अंदर कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। बता दें कि एक तरफ bjp है जो अपनी राग अलाप रही है, तो वहीं दूसरी तरफ जनता दल यूनाइटेड की जो राय और मत है वो bjp से बिल्कुल परे है, क्योंकि कई ऐसे मुद्दे हैं जहां पर bjp और जनता दल यूनाइटेड के मत एक जैसे नहीं है। चाहे हम जातीय जनगणना की बात कर ले, नीति आयोग के रिपोर्ट की बात कर ले, Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की बात करें या फिर शराबबंदी की, इन तमाम मुद्दों पर bjp और जनता दल यूनाइटेड अलग-अलग मत रखती है और यही वजह है कि अब ये गठबंधन टूटने के कगार पर आ गया है। बता दें कि जब से Bihar में एनडीए की सरकार बनी है तभी से ही ये तेवर bjp का देखने को मिल रहा है और यही वजह है कि नीतीश सरकार के तमाम फैसलों पर bjp अपनी सहमति नहीं जताती। और उतना ही नहीं, बात अगर हम शराबबंदी की करें तो शराबबंदी को लेकर भी bjp के नेता ने कई बार ऐसा कहा है कि Bihar में शराबबंदी असफल रहा है और ऐसे में इस शराबबंदी कानून पर पूर्ण विचार करने की जरूरत है। तो दूसरी तरफ जनता दल यूनाइटेड का साफ तौर से कहना है कि Bihar में शराबबंदी ठीक इसी तरह से लागू रहेगा और सीएम नीतीश कुमार की तरफ से लगातार कोशिशें जारी है और Bihar में शराबबंदी को सफल भी बनाया जाएगा। यानी कि कुछ हद तक ये गठबंधन अब टूटने के कगार पर आ चुका है, क्योंकि दोनों की राय अलग-अलग है, दोनों की सोच अलग-अलग है। चाहे हम जातीय जनगणना की बात करें, इसको लेकर भी जनता दल यूनाइटेड का कहना है कि Bihar में इस बार जातीय जनगणना होनी चाहिए। इतना ही नहीं, सीएम नीतीश कुमार अपने खर्च पर Bihar में जातीय जनगणना करवाएंगे। तो वहीं दूसरी तरफ bjp का कहना है कि जातीय जनगणना Bihar में संभव ही नहीं है और अगर सीएम नीतीश कुमार चाहे भी तो वो अपने खर्च पर जातीय जनगणना नहीं करवा सकते। तो कई ऐसे मुद्दे हैं जहां पर दोनों की सहमति बनती हुई नजर नहीं आ रही, दोनों में मतभेद वो साफ नजर आ रहा और यही वजह है कि अब लगातार ये बातें कही जा रही है कि ये गठबंधन अब जल्द ही टूटने वाला है और Bihar में नया समीकरण भी होने वाला है। अब ये समीकरण आखिर किसके साथ होता है, किसके साथ Bihar में किसकी सरकार बनती है, ये तमाम बातें देखने वाली होगी। बहरहाल इस वक्त अगर हम एनडीए की बात करें तो दोनों यानी कि bjp और जनता दल यूनाइटेड की राय अलग-अलग है। कई मुद्दे पर दोनों एक दूसरे के आमने सामने खड़े नजर आते हैं और यही वजह है कि गठबंधन टूटने की बात अब सरेआम कही जा रही है। ताही नहीं, सीएम नीतीश कुमार ने पूरी ताकत झोंक दी है कि Bihar में जातीय जनगणना करवाया जाए, शराबबंदी को सफल बनाया जाए। और इतना ही नहीं, सीएम नीतीश कुमार की तरफ से नीति आयोग को पत्र भी लिखा गया जिसमें Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की मांग कही गई। तो वहीं bjp का कहना है कि जब कैबिनेट यानी कि मोदी सरकार Bihar के तमाम खर्च उठाती है, ऐसे में विशेष राज्य के दर्जे की क्या जरूरत है। और यही वजह है कि जो ताना तनी है वो bjp और जदयू के बीच देखने को साफ मिल रहा है। ऐसे में ये गठबंधन कितना आगे जाता है या बीच मझधार में ही टूट जाता है, ये तमाम बातें देखने वाली होगी। लेकिन इस वक्त जिस तरह से bjp और जनता यूनाइटेड के बीच ताना तानी देखने को मिल रही है, ऐसे में कहा तो यही जा रहा है कि ये गठबंधन जल्द ही Bihar में टूट वाला है और नया समीकरण होने वाला है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।